बच्चों हम पढ़ रहे हैं 11th class के फिजिक्स चैप्टर 14, जिसका नाम है ऑसिलेशंस अर्थात दोलन, और आज हम उसका भाग 3 पढ़ रहे हैं जिसका नाम है सरल आवर्त गति में कण का विस्थापन, वेग व त्वरण। जैसा कि आप जानते हैं बच्चों कि सरल आवर्त गति में जो पिंड होता है वो अपनी माध्य स्थिति के इर्द गिर्द दोलन गति करता है, जिसमें प्रत्येक स्थिति में जो बल है वो विस्थापन के समानुपाती होता है। तो उस विस्थापन का मान कितना होता है और साथ में उस विस्थापन से हम अवकलन की सहायता से वेग का मान निकालेंगे और अवकलन की सहायता से ही वेग से क्या निकालेंगे, हम त्वरण का मान निकालेंगे। और साथ में एक बल का नियम है सरल आवर्त गति में, वो भी इस वीडियो में पढ़ेंगे। लेकिन बच्चों इससे पहले अगर आपने पहले वाला वीडियो नहीं देखा तो आप उन्हें जरूर देखें, क्योंकि वहाँ सरल आवर्त गति के विस्थापन का समीकरण बनाया गया था और उस विस्थापन वाले समीकरण को अब हम यहाँ सीधा काम में लेने वाले हैं। तो बच्चों कॉपी पेन के साथ आप तैयार हो जाइए और जहाँ भी आपकी समस्या आए वीडियो को पॉज कीजिए और ध्यान से उसको दोबारा सुनिए। तो बच्चों हम पढ़ रहे हैं विस्थापन, वेग और त्वरण। तो कुछ बेसिक बात पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अवकलन जो गणित होती है उसकी सहायता से हम विस्थापन से, जैसे अक्ष मान लो एक बार, अक्ष से वेग v और v से त्वरण a प्राप्त कर सकते हैं। जैसे dx अपॉन dt अगर आप करेंगे तो वो क्या हो जाएगा बच्चों, वेग हो जाएगा। और dv अपॉन dt अगर आप करते हो तो बच्चों वो त्वरण हो जाएगा, ठीक है। और अगर जब इनको रिवर्स किया जाए, रिवर्स मतलब त्वरण का समाकलन किया जाए तो वेग आएगा, वेग का समाकलन किया जाए तो स्थिति आएगी। फिलहाल आप ये समझिए कि अक्ष स्थिति का विस्थापन का समाकलन करोगे तो वेग का मान आएगा, और वेग का अवकलन करोगे, सॉरी अक्ष का अवकलन किया तो क्या आ गया, वेग आ गया, वेग का अवकलन किया तो बच्चों क्या आ गया, त्वरण आ गया। तो अब हम इसको समझेंगे। जैसे कि बच्चों आपको पिछले वीडियो में बताया गया था कि विस्थापन, तरंग के विस्थापन का समीकरण होता है y बराबर a साइन ओमेगा टी, जो आपको बना बनाकर बताया गया था कि कैसे बनता है। और फाई बराबर मान लेते हैं जीरो, जीरो मानने से क्या होगा, पूरा समीकरण होता है y बराबर a sine omega t plus phi, ठीक है। तो हमने फाई का मान जीरो कर दिया तो यहाँ ये केवल बचेगा a साइन ओमेगा टी बचेगा। अब बच्चों ये जो ओमेगा होता है, ये ओमेगा है, तो ओमेगा जो है वो आपको भली भांति पता है, ये सूत्र बार बार काम में आ रहा है, कैसे बना वो भी आपको बता दिया गया है, और ये सूत्र ही आपके बारी में भी बार बार काम में आएगा। तो वो होता है टू पाई अपॉन टी होता है। तो हम क्या करेंगे, इस ओमेगा की जगह टू पाई अपॉन टी रख देंगे और ये आ गया स्मॉल टी, समीकरण नंबर क्या आ गई, एक आ गई। अब इस समीकरण एक से हम मान रखकर इसका ग्राफ बनाएंगे, ठीक है।
तो देखो जो समीकरण है बच्चों, एक बार इस समीकरण आप देखें, टू पाई अपॉन टी है और इंटू टी है, साइन के मान है, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं। तो y बराबर ए साइन ओमेगा मान हो गया टू पाई अपॉन टी और आगे आ जाएगा स्मॉल टी आ गया, ठीक है। तो स्मॉल टी का मान अगर बच्चों जीरो किया जाएगा यहाँ पर जीरो, तो ये टू पाई अपॉन टी गुणा जीरो हो जाएगा, तो पूरा जीरो नहीं होगा, साइन जीरो हो जाएगा। और साइन जीरो का मान क्या होता है, जीरो होता है। अब वो जीरो गुणा होगा ए से, तो ए गुणा क्या हो गया जीरो, तो बच्चों टी बराबर जीरो then y equal zero, ठीक है। अब बच्चों दूसरा मान रखेंगे टी बटा चार का, तो चलो टी बटा चार रखते हैं। तो टू पाई अपॉन टी गुणा टी बटा चार, तो इसको हमने सोल्व किया, टू आ गया, टी से टी गया, ओनली बचेगा पाई अपॉन टू। आगे क्या है साइन, तो साइन पाई बाई टू का मान होता है कितना, एक होता है। कोई बात नहीं, अगर याद नहीं है तो आपको मैंने बताया थी साइन की ट्रिक, कि आप साइन की ट्रिक फॉलो कर सकते हो, एक माइनस एक जीरो जीरो, तो साइन नब्बे यहाँ आता है ना, तो साइन नब्बे का मान कितना है, एक है, तो एक रखेंगे, फिर एक ए गुणा एक हो जाएगा, तो ये मान आ गया प्लस का ए आ गया। अब बच्चों आगे के मान मैं नहीं निकालूंगा, क्यों नहीं निकालूंगा, क्योंकि देखो पहला मान जीरो है, पहला जीरो है, फिर वो मान ऊपर चला गया, क्या आ गया पॉजिटिव, ओके। अब वो मान वापस कहाँ आएगा, जीरो के बराबर, देखो तो तीसरा मान आएगा जीरो, ठीक है। और फिर जीरो के बाद वो मान जाएगा नीचे की ओर, नीचे की ओर उतना ही जाएगा जितना वो पहले पॉजिटिव ऊपर की हो गया था, तो पॉजिटिव ऊपर की हो गया था प्लस ए, तो वो नीचे की हो जाएगा माइनस ए, और फिर माइनस ए में जाकर वापस ऊपर की ओर आएगा तो जीरो हो जाएगा। तो मतलब पहले जीरो, फिर पॉजिटिव, फिर जीरो, फिर नीचे की ओर नेगेटिव, नेगेटिव उतना ही जितना पॉजिटिव था, फिर जीरो, फिर वापस पॉजिटिव। या फिर अगर आप आगे और करना चाहो तो आगे और भी कर सकते हो, टी बटा दो यहाँ रख देना, स्मॉल टी की जगह गुणा भाग करेंगे, वापस जीरो आएगा और इस प्रकार से चलता जाएगा। तो यही हम इस चित्र में दर्शाएंगे। देखो पहले जीरो पर बच्चों कितना है, जीरो है, ओके। फिर टी बटा चार पर, टी बटा चार पर मैक्सिमम है धनात्मक में, ये लीजिए धनात्मक में। फिर उसके बाद में वापस क्या है, जीरो है, ये जीरो है। फिर उसके बाद में माइनस में आ गया, माइनस में आ गया, ये उतना ही है जितना ये इतना है, जितना धनात्मक मान है उतना ये क्या है, ऋणात्मक मान है। फिर उसके बाद वापस ये क्या आ गया, जीरो आ गया। तो इस प्रकार से ये ग्राफ सरल आवर्त गति के विस्थापन को दर्शाता है और आगे की ओर चलता जाएगा, ठीक है। अगर हम बात करें तात्क्षणिक विस्थापन की, साम्य स्थिति से विस्थापित होते समय किसी क्षण साम्य स्थिति से कितना विस्थापन है, वो क्या होता है, उसका तात्क्षणिक विस्थापन होता है। तो देखो थोड़ा सा हल्का सा मोमेंट हमने इधर ले लिया, तो उससे फर्क क्या पड़ा, ये देखो आप कि जो टी बटा चार यहाँ था उससे क्या हो गया, विचलित हो गया, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से ये टी से क्या हो गया, विचलित हो गया। तो थोड़ा सा हल्का से अगर आप मोमेंट लेते हो, प्लस फाइव करते हो, थोड़ा सा वो आगे की ओर खिसक जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया, इसका ग्राफ हो गया।
अब बच्चों फर्स्ट हो गया विस्थापन, कोई दिक्कत नहीं है, इजी था। अब बात करते हैं उसके वेग की। बड़ा प्रश्न आता है परीक्षा में यहाँ से। तो वेग के लिए बात करें तो पहले हमें पता होना चाहिए कि विस्थापन का समीकरण क्या था। तो y बराबर a साइन ओमेगा टी, ये क्या है? ये तरंग का सरल आवर्त गति में विस्थापन का समीकरण है। अब जैसा मैंने आपको बताया कि विस्थापन का हम अवकलन करेंगे तो क्या आ जाएगा, वेग आ जाएगा। तो देखो y का अवकलन किया, क्या आ गया d y upon d t, d upon d t y की जगह हमने मान रख दिया a साइन ओमेगा टी। अब a साइन ओमेगा टी का जब आप करेंगे तो a तो बाहर निकालना पड़ेगा, a तो नियत है, तो a को तो हमने पहले बाहर निकाल दिया। ओके, अंदर क्या बच गया, sine omega t. Sine omega t का अवकलन होता है कोस ओमेगा टी, ठीक है। फिर अब समस्या ये आएगी आपकी कि ओमेगा कैसे बच गया। बिल्कुल ओमेगा बचेगा, उसका रीज़न ये है कि जब आप सूत्र याद करते हो, जैसे आप साइन एक्स का याद करते हो कि sine x d upon d x बराबर साइन एक्स क्या होता है, कोस एक्स होता है। अब अगर उसमें एक्स का किया जाए तो बच्चों एक्स का डी एक्स के सापेक्ष कितना होगा, आप कहोगे एक होता है, तो गुणा एक तो बराबर कोस एक्स। तो इसलिए हमने वहाँ पर वो कुछ नहीं लिखा, केवल कोस एक्स लिखा है। लेकिन अगर यहाँ कोस एक्स स्क्वायर होता तो ये ऐसा नहीं होता, तब इसको पहले तो पूरा कोस एक्स स्क्वायर लिखेंगे, ठीक है, फिर d upon d x x square का अलग से करेंगे जो आएगा टू एक्स, और इसके आगे आएगा टू एक्स। को समझे आप? तो इसी तरीके से इसको करना है। Cos omega t sine omega t का तो हो गया कोस ओमेगा टी, फिर इसके अंदर ओमेगा टी एक पद है, ठीक है, और हम डी टी के सापेक्ष कर रहे हैं तो डी अपॉन डी टी और यहाँ हमने कर दिया ओमेगा टी, तो ओमेगा आ गया बाहर, और d t upon d t, ठीक है, ओमेगा गुणा एक बराबर ओमेगा, तो इसलिए इसमें एक ओमेगा और बाहर आ गया, ठीक है। ये बन गई समीकरण नंबर एक बन गई। और ये क्या है बच्चों, ये सरल आवर्त गति के वेग का समीकरण है। ओके, अब देखो बच्चों त्रिकोणमितीय सरल समीकरण होती है sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, ये हमें पता है अच्छे से। और इसमें हम अगर पक्षांतर करें साइन स्क्वायर ओमेगा टी को उधर ले जाएं तो one minus sine square omega t होता है। फिर इसका स्क्वायर अगर हटाया जाए यहाँ से तो हमें क्या लेना पड़ेगा, इसका वर्गमूल लेना पड़ेगा, जो आएगा एक minus sine square omega t आएगा। चलो वो हो गया। अब ये जो यहाँ लिखा गया है एक minus sine square omega t, किसका मान है ये, कॉस ओमेगा टी का। और वी का मान देखो यहाँ तक आ चुका है a omega cos omega t, तो कॉस ओमेगा टी के मान आपको यहाँ रखना है। तो समीकरण एक से v बराबर ए ओमेगा और कॉस ओमेगा टी की जगह हमने ये मान रख दिया है, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे बच्चों, ये जो ए है इसको अंदर वापस भेजेंगे, तो अंदर अगर वर्गमूल के अंदर भेजना है तो उसको ए स्क्वायर के रूप में भेजेंगे तभी ये वर्गमूल के अंदर जाएगा। तो ए स्क्वायर इससे गुणा हो जाएगा और दोनों पदों से अंदर गुणा हो जाएगा, लेकिन ए स्क्वायर के रूप में। तो अगर आपको वापस बाहर निकाल कर चेक करना है कि भाई मैंने सही किया गलत किया, तो ए स्क्वायर का वर्गमूल क्या होगा, ए होगा और बाहर जाएगा, दोनों में से कॉमन आकर, ठीक है।
अब बच्चों देखो, हमें पता है y बराबर क्या होता है, ए साइन ओमेगा टी होता है, तो v बराबर ओमेगा, ये आपका वर्गमूल में आ गया, और ये a square, a square a minus, ये किसका मान है, y का है, तो वाई स्क्वायर। ये सूत्र भी आप दिमाग में फिट कर लीजिए, बहुत अच्छी, बहुत ज़्यादा काम में आने वाला है कंपटीशन एग्जाम के अंदर आपकी है, ठीक है। अब बच्चों अगर y का मान जीरो है, y का मान जीरो तो क्या बचेगा, v बराबर ओमेगा रूट ए स्क्वायर, और ये हो जाएगा v बराबर ओमेगा ए, ए स्क्वायर का ओनली ए बचेगा, ठीक है। और मिनिमम मान जीरो, भाई अधिकतम मान तो ए ओमेगा और न्यूनतम हो जाएगा जीरो हो जाएगा, और y बराबर a omega cos omega t, ये पहले ला चुके हैं मान, ये देखो y बराबर सॉरी v बराबर a omega cos omega t, ठीक है। ये किसका मान है, ये v का है, v का, v बराबर a omega cos omega t है। अब ये जो हमने रखा है लास्ट मान है v बराबर ए ओमेगा जो कॉस ओमेगा टी का मान है, इसमें हम मान रखेंगे, ठीक है, कॉस ओमेगा टी है, v बराबर a omega cos omega t है, ठीक है। तो ओमेगा की जगह तो हम कर देंगे बच्चों a omega cos two pi upon T, और स्मॉल टी की जगह हमने कर दिया जीरो, ठीक है। तो ये तो हो गया बच्चों जीरो कॉस जीरो डिग्री, और कॉस जीरो डिग्री का मान होता है बच्चों एक, और एक गुणा आ जाएगा ए ओमेगा, तो जीरो के संगत ये मान आ गया ए ओमेगा, ठीक है। अब मैं ये और मान निकालने की जरूरत नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि देखो पहला मान प्लस में आ गया तो इसका मतलब दूसरा मान कहाँ आएगा, जीरो पर आएगा, फिर तीसरा मान कहाँ आएगा माइनस में, जितना ये प्लस वाला था उतना माइनस में आएगा ए ओमेगा, फिर अगला मान कहाँ आएगा बताओ, बिल्कुल जीरो पर आएगा, फिर कहाँ आएगा पॉजिटिव, पॉजिटिव से जीरो, जीरो से नेगेटिव, नेगेटिव से वापस जीरो, जीरो से वापस पॉजिटिव, इस इस प्रकार से ये मान चलता जाएगा, ठीक है। तो देखो positive zero negative zero positive, इस प्रकार चलेगा। तो देखो जीरो पर क्या है, ये पॉजिटिव है, फिर यहाँ पर देखो टी बटा चार पर जीरो हो गया, टी बटा दो पर negative minus a omega, T के ऊपर सॉरी तीन टी बटा चार पर कितना जीरो है, और फिर टी के ऊपर वापस से प्लस चला गया ए ओमेगा। तो इस प्रकार से ये हो गया सरल आवर्त गति में कण के वेग का ग्राफ हो गया। ओके, चलो उसी ग्राफ के अंदर थोड़ा और है कि हमें पता है y बराबर होता है ए साइन ओमेगा टी और v बराबर होता है a omega cos omega t। ये तो विस्थापन का समीकरण है, ये किसका है, वेग का है। तो यहाँ से हम इस समीकरण की बात करें तो y बटा ए हो सकता है, ए को इधर ले, ले लिया हमने तो हो गया y बटा ए बराबर साइन ओमेगा टी। इसी प्रकार से इसको ले आओ यहाँ पर, भाई यहाँ से क्या करेंगे, वी बटा A omega cos square omega T. अब इस समीकरण का वर्ग कीजिए तो ये आएगा वाई बटा ए का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा साइन स्क्वायर, ठीक है, साइन स्क्वायर ओमेगा टी समीकरण नंबर एक हो गया। इसी प्रकार आप इस समीकरण को कीजिए, यहाँ स्क्वायर नहीं है बच्चों, यहाँ स्क्वायर नहीं है, ओनली कॉस ओमेगा टी है। अब इसका स्क्वायर किया हमने तो वी अपॉन ए ओमेगा का होल स्क्वायर बराबर cos square omega T, okay. अब समीकरण एक और समीकरण दो को जोड़ दीजिए, तो देखो जोड़ने पर बनेंगे दोनों का योग करने पर वाई स्क्वायर बटा ए स्क्वायर वी स्क्वायर बटा A square omega square sine square omega T plus cos square omega T. अब ये दिखते ही आपको तुरंत याद आएगा कि ये तो भाई एक होता है, बिल्कुल एक होता है, लिख दिया वाई स्क्वायर बटा A square plus V square बटा ए स्क्वायर ओमेगा स्क्वायर। और ये बच्चों मैथमेटिक्स स्टूडेंट्स को अच्छे से पता है ये समीकरण किसके आ गई, दीर्घवृत्त के आगे, जिसका चित्र ये आपके सामने है। प्लस ए, एक में तो प्लस ए का आयाम है विस्थापन वाले में, माइनस ए का, और एक में ए ओमेगा किसका है, वेग के लिए, तो वेग के लिए प्लस ए ओमेगा और माइनस ए ओमेगा के क्या है ये आयाम है, और ये दीर्घवृत्त को प्रदर्शित करता है, इसलिए इसको दीर्घवृत्त का समीकरण भी कहते हैं, ठीक है। अब बच्चों वेग के बाद क्या बचेगा, त्वरण। तो त्वरण की बात करते हैं तो हमें पता है कण का वेग आ गया v बराबर A omega cos omega T. कैसे आया था, विस्थापन का अवकलन करके। अब वेग का अवकलन कर दो त्वरण आ जाएगा। तो देखो v का अवकलन किया d v upon d t, okay, और इसका करेंगे d upon d t A omega cos omega T. चलो ये भी क्लियर है। अब यहाँ से जब हम इसको त्वरण निकालेंगे तो चलो इसको लिख देते हैं त्वरण, वेग में समय के सापेक्ष परिवर्तन की दर त्वरण कहलाती है। इसमें ए ओमेगा तो आ गया बाहर पहले से, फिर से वैसे ही करना है। अवकलन किसका होगा, कॉस ओमेगा टी का होगा। अब ए ओमेगा तो आ गया बाहर, अब कोस थीटा, देखो कोस थीटा है, कोट थीटा है, कोसेक थीटा है, जिन थीटाओं के मान सी से शुरू होते हैं, याद करने के लिए आपको बता रहा हूँ, जिन थीटाओं के मान सी से शुरू होते हैं उनके अवकलन कैसे होते हैं, माइनस में आते हैं, नेगेटिव होते हैं। तो देखो माइनस कॉस ओमेगा टी का हो जाएगा साइन ओमेगा टी। अब समझ से आ गया कि ओमेगा कहाँ से आ गया, फिर से वही बात है कि ओमेगा टी में इस टी का, इस टी का डी टी के सापेक्ष एक हो जाएगा, तो क्या बचेगा, केवल ओमेगा बचेगा, और ओमेगा कहाँ जाएगा, बाहर आ जाएगा। अब ये ओमेगा इस ओमेगा से क्या हो जाएगा, गुणा हो जाएगा, तो त्वरण का मान आ जाएगा ए बराबर minus A omega square sine omega T, ये कैपिटल ए बच्चों, ठीक है। देखो ए यहाँ पर कैपिटल है, ठीक है। अब इसमें से ए साइन ओमेगा टी को आगे ले जाइए और ओमेगा स्क्वायर को इधर ले आइए, तो ए बराबर माइनस ओमेगा स्क्वायर, ये आ गई वही समीकरण जहाँ से हमने शुरुआत की थी, वाई बराबर ए साइन ओमेगा टी से, तो ये हो गया ए बराबर माइनस ओमेगा स्क्वायर वाई हो गया। इसे हम क्या कहेंगे, इसे हम त्वरण का समीकरण कहते हैं, किसमें, सरल आवर्त गति में, ठीक है। ये हो गया सरल आवर्त गति में त्वरण का समीकरण। तो वैसे मान, पूरा मान कितना है इसका, ये है ए बराबर, ये स्मॉल ए है, सॉरी यहाँ पर बच्चों, यहाँ भी स्मॉल ए है, ठीक है। तो स्मॉल ए बराबर माइनस ओमेगा स्क्वायर, ए यहाँ पर क्या है, कैपिटल ए क्या है, आयाम है, साइन ओमेगा टी।
तो स्मॉल ए बराबर minus omega square A sine omega T, ठीक है। तो बच्चों अब वापस हम ग्राफ की बात करें तो ग्राफ कैसे बनेगा, इस ओमेगा इधर रख दो टू पाई अपॉन टी और स्मॉल टी, स्मॉल टी का मान पहले कितना करना है, जीरो करना है। तो जीरो करते ही पूरा जीरो हो गया, तो साइन जीरो हो गया, साइन जीरो का मान भी जीरो होता है, तो ए बराबर कितना आ गया, पहला मान जीरो हो गया, ठीक है। अब मुझे दूसरा मान रखना पड़ेगा क्योंकि जीरो से मैं ही नहीं बता सकता कि ऊपर जाएंगे या वो नीचे की हो जाएंगे, तो हमें एक मान और निकालना पड़ेगा। तो चलो एक और निकालते हैं, साइन ओमेगा की जगह हम रख देंगे टी बटा चार, सॉरी टू पाई अपॉन टी रखेंगे और स्मॉल टी की जगह रखेंगे टी बटा चार। अब इसको सॉल्व कर दीजिए तो ये आ गया पाई अपॉन टू आ गया, इसका भाग इसमें दिया दो आ जाएगा, पाई अपॉन टू। साइन नब्बे, साइन नब्बे का मान होता है एक, और साइन नब्बे का मान जब एक होता है तो ये गुणा बच गया माइनस ओमेगा स्क्वायर ए बच गया। ओके, ठीक है, किसका मान आ गया, माइनस का आ गया। अब हम कर सकते हैं, पहले जीरो था फिर माइनस में, अब कहाँ आएगा वापस जीरो आएगा, ये लीजिए, ठीक है। अब कहाँ जाएगा, प्लस में ऊपर की ओर, कितना जाएगा, जितना माइनस में था उतना प्लस में ऊपर की ओर जाएगा, ऊपर चला गया। अब वापस कहाँ आएगा, जीरो आएगा, और अगर और आगे करें तो माइनस, फिर जीरो, फिर प्लस। बस सीधी सी बात समझ जाइए चक्कर कहाँ जा रहा है। पहले जीरो था, फिर माइनस चला गया, अब कहाँ आ गया जीरो, फिर प्लस ऊपर, फिर जीरो, फिर नीचे, फिर जीरो, फिर ऊपर, इस प्रकार से चक्कर चलता रहेगा। तो देखो यहाँ माइनस लगा हुआ ना, इसलिए हमने इस बार इसकी शुरुआत नीचे से की है। तो जीरो पर मान जीरो था, बिल्कुल सही है। टी बटा चार पर मान यहाँ है माइनस में, और टी बटा दो पर वापस जीरो है, और तीन टी बटा चार पर प्लस में है, और टी पर वापस ये आ गया जीरो आ गया। इस प्रकार से ये हो गया सरल आवर्त गति में त्वरण का ग्राफ हो गया। त्वरण का ग्राफ समझ गए आप? तो इस प्रकार से ये हमने त्वरण को समझ लिया। अब बच्चों इसमें एक छोटा सा टॉपिक और है, छोटा तो है लेकिन महत्वपूर्ण भी है। सरल आवर्त गति के लिए बल का नियम पढ़ेंगे, ठीक है। बल आप जानते हैं जो वस्तु की स्थिति को परिवर्तित करता है या परिवर्तित करने का प्रयास करता है। तो बच्चों हमें पता है जब भी बल लगता है तो हमें माँ याद आती है, एम ए माँ, और दाब लगता है तो पा, पी ए, याद रखना दोनों सूत्र ही है। एफ बराबर, सॉरी एफ बराबर पी ए, और ये हो गया बल के लिए। तो बल के लिए माँ याद आती है, ये हो गया एम ए माँ, ठीक है। फिर देखो ए का मान कितना निकाला था, अभी निकाला था omega square A sine omega T, ठीक है। माइनस था, माइनस में था बच्चों, अभी देख सकते हैं आप पीछे की ओर, ये देखो ए बराबर minus omega square A sine omega T, ठीक है। चलो सॉल्व करते हैं इसको। तो माइनस एम ओमेगा स्क्वायर, ये क्या आ गई, तरंग समीकरण आ गई, वाई बराबर होता है ए साइन ओमेगा टी, तो एफ बराबर minus M omega square Y हो गया, ठीक है। अब इसमें समस्या क्या है, ये जो एम ओमेगा स्क्वायर है ये क्या होता है, ये के होता है, और ये के होता है। अब इसको आप और भी सरल कर सकते हो, कैसे करें सरल कि ओमेगा सी क्या आ जाएगा, रूट में आ जाएगा मान, क्योंकि के अपॉन एम है तो एम चला गया बट्टा में, तो आ गया रूट के अपॉन एम आ गया। तो बच्चों माइनस चिन्ह क्या दर्शाता है, माइनस चिन्ह ये प्रदर्शित करता है कि बल की दिशा सदैव विस्थापन से विपरीत होती है। आपने मूव किया इधर, छोड़ते किधर जाएगा, इधर, तो विस्थापन और बल क्या होगा, परस्पर विपरीत होगी ना, अर्थात माध्य स्थिति की ओर होती है। ये हमेशा माध्य स्थिति संतुलन की स्थिति आने का प्रयास कैसे घड़ी का पेंडुलम हिल रहा है, लेकिन वो वापस रुकेगा कहाँ, जैसे ये यहाँ पर है, अब इसको इधर भेज दिया, ठीक है, अब ये जाएगा किधर वापस, लास्ट में अंतिम घूमते घूमते यही आएगा, हमने भेजा इधर था इसको, अभी इधर ही आएगा, ठीक है। तो माध्य स्थिति की ओर होती है, तो एफ समानुपाती माइनस वाई बल विस्थापन के रेखिक क्या होता है बच्चों, समानुपाती होता है, ठीक है। तो ये हो गया बल का नियम। अब बच्चों इन पर आधारित क्वेश्चन है वो हम जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। कोई पिंड है निम्नलिखित समीकरण के अनुसार सरल आवर्त गति से दोलन करता है, तो अक्ष बराबर पाँच पॉइंट जीरो मीटर, ये तो हो गया आयाम, कॉस के रूप में है, टू पाई रेडियन प्रति सेकंड है, t plus pi upon four है। क्या निकालना है, टी बराबर एक पॉइंट पाँच सेकंड पर पिंड का विस्थापन, वेग और त्वरण हमें निकालना है, ठीक है। समीकरण आपको अक्ष दिया है, तो बच्चों आपको बता दूं अक्ष का हमें अवकलन करना होगा, तो v आ जाएगा वेग, और v का अवकलन करेंगे त्वरण a आ जाएगा, ठीक है। और आगे आपके इसमें कोई समस्या नहीं आएगी। फिर हम t की जगह एक पॉइंट पाँच रख देंगे। अब देखो बच्चों पहले हमें दिया गया एक्स बराबर पाँच cos two pi t plus pi upon four metre, तो पहले आप इसका अवकलन समझ लीजिए, फिर आपको आगे दिक्कत नहीं है। जैसे मैं इसका अवकलन करूँगा यहाँ v बराबर d x upon d t, चलो करते हैं। देखो पाँच तो बाहर रहेगा, आपको पता है पाँच संख्या है, इसका करेंगे cos two pi t plus pi upon four का, ओके। तो इसका आ जाएगा sine two pi t plus pi upon four आ गया। कॉस का किसमें आता है, साइन में आता है और माइनस आता है, माइनस ये लीजिए यहाँ पर कॉस का, ठीक है। अब इसके जब आप जाओगे तो इसमें बच गया two pi, two pi t बच गया ना भाई, पाई अपॉन फोर तो संख्या होगी, तो संख्या जीरो होता है, टू पाई टी में स्मॉल टी का एक होगा, ठीक है, टी के सापेक्ष, तो बच गया क्या टू पाई। अब वो टू पाई बाहर आएगा, पाँच से गुणा हो जाएगा, पाँच गुणा टू पाई, और ये हो गया दस पाई। ये आपका पहला अवकलन हो गया है, ठीक है। इसी प्रकार से ये अवकलन करते हैं, अगर ये ध्यान में नहीं है तो अब ये देख लीजिए आप, यहाँ पहुंच गए अपन। अब इस वेग का अवकलन करेंगे, ठीक है। देखो माइनस दस पाई तो पहले से बाहर है, माइनस से दस से पाई पहले से बाहर है, sine two pi t plus pi upon four का हो जाएगा, कॉस में हो जाएगा बच्चों, यहाँ कॉस आएगा, ठीक है, cos two pi t plus pi upon four आएगा, क्लियर। फिर देखो इसमें टू पाई टी जो है ना, इसमें टू पाई टी में टी का एक होगा, टू पाई बचेगा, वो टू पाई आ जाएगा बाहर, ओके, अब 10 से 2 को गुणा किया, 20 माइनस सात में था, पाई से पाई को गुणा किया, क्या आ गया, पाई स्क्वायर आ गया। ये हो गया इसका त्वरण का अवकलन, ठीक है। यहाँ पे कॉस आ जाएगा, सीधी सी बात है, कॉस का अवकलन किया साइन आया, साइन का अवकलन किया कॉस आ गया। ओके, अब मान रखते हैं पहले समीकरण में विस्थापन अक्ष निकालना है, समय का मान कितना एक पॉइंट पाँच है, तो टू पाई टी में हमने कर दिया एक पॉइंट पाँच, एक पॉइंट पाँच करती हो गया तीन पाई, ठीक है। अब तीन pi plus pi upon four है, तो कॉस साइन इनके त्रिकोणमितीय अनुपात आपको आते हैं, तो कॉस तीन पाई प्लस थीटा ही है, तो ये आएगा माइनस कॉस थीटा, ठीक है ना। तीन पाई का मतलब बच्चों कितना होता है बताओ, हम्म? तीन पाई आप निकालेंगे तो ये देखो बच्चों, आप तीन पाई के लिए आप करेंगे इसको, यहाँ आता है पाई, फिर वापस आ गया टू पाई, फिर घूमेगा ये थ्री पाई की ओर, यानी पाँच गुणा एक सौ अस्सी कितना हो गया, पाँच सौ चालीस हो गया। तो आप देख लीजिए अब प्लस थीटा के रूप में, तो ये आ गया minus cos pi upon four के रूप में। चलो सॉल्व करते हैं आगे। अब इसमें अक्ष का मान हो गया, अब माइनस पाँच गुणा ये कितना है, कॉस पाई अपॉन फोर, यानी कॉस पैंतालीस, इसका मान रख दीजिए आप वन अपॉन रूट टू, इसका मान था जीरो पॉइंट सात जीरो सात। ये मान आप वैसे भी याद कर लेना, ये बारहवीं क्लास में चैप्टर दस जो आपका प्रत्यावर्ती धारा चैप्टर है उसके अंदर ये बार बार काम में आता है वन अपॉन रूट दो, और परीक्षा में हम भाग देने न जाएं इसलिए अच्छा है कि ऐसी वैल्यूज याद कर लेनी चाहिए ताकि गुणा भाग में समय कम लगे। जीरो पॉइंट सात जीरो सात इसको सोल्व किया, ये आ गया माइनस तीन पॉइंट पाँच तीन पाँच मीटर आ गया। अब समीकरण दो की बात करें वेग के लिए, तो इसमें क्या करना है, टी का मान रख दीजिए एक पॉइंट पाँच, वापस क्या हो जाएगा तीन पाई, लेकिन साइन के लिए तो प्लस आ गया, साइन के लिए प्लस आ जाएगा क्योंकि फर्स्ट कॉलम में जा रहे हैं, सॉरी सेकंड कॉलम में जा रहे हैं। दस गुणा तीन पॉइंट एक चार, साइन पैंतालीस का मान रख दिया, ये देखो मान याद करने का फायदा हो गया, इसको सोल्व किया बाईस पॉइंट दो मीटर प्रति सेकेंड। ओके, समीकरण तीन की बात करते हैं। समीकरण तीन में ए का मान माइनस दो कोस आ गया ना, वहाँ तो गलत छप गया था, तो बीस पाई स्क्वायर टी का मान आप कर दीजिए एक पॉइंट पाँच, ये हो गया तीन पाई, कोस के रूप में करेंगे तो वापस माइनस आएगा और वो माइनस इस माइनस को क्या कर देगा भाई, कोस तीन पाई प्लस थीटा बराबर क्या आता है, माइनस में आता है ना, माइनस कोस थीटा आता है, तो माइनस माइनस इसको कर दिया प्लस बीस pi square cos pi upon four के रूप में। अब इसमें सर्व कर दीजिए आप, तो ये हो गया वन अपॉन रूट टू, तीन पॉइंट एक चार का होल स्क्वायर गुणा बीस है, इसको ये जीरो पॉइंट सात जीरो सात मैंने कहा याद कर लीजिए, बार बार काम आएगा। ये आ गया त्वरण का मान एक सौ उनचालीस पॉइंट चार एक मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ओके, अब एक सिंपल सा क्वेश्चन है आपकी किताब में, लास्ट के क्वेश्चन में है, क्वेश्चन नंबर नौ, बारह सौ न्यूटन इंटू मीटर इनवर्स कमानी स्थिरांक की कोई कमानी है जो चित्र चित्र हमने आगे बना रखा है, चित्र में दर्शाए अनुसार किसी क्षैतिज मेज से जुड़ी हुई है। कमानी के मुख्य सिरे से तीन किलोग्राम द्रव्यमान का कोई पिंड जुड़ा है, इस पिंड को एक और दो पॉइंट जीरो सेंटीमीटर दूरी तक खींच कर मुक्त किया जाता है। फिर हमें निकालना है तीन पॉइंट, एक तो पिंड के दोलन की आवृत्ति, पिंड का अधिकतम त्वरण और पिंड की अधिकतम चाल हमें ज्ञात करनी है। चलो करते हैं।
ये देख लीजिए पहले आप चित्र, ये मेज के ऊपर इसको स्प्रिंग से जुड़ा हुआ है कमानी, ठीक है, गुटका, लकड़िया गुटका, ही कमानी है, लकड़िया गुटका, ठीक है। के का मान है बारह सौ न्यूटन पर मीटर है, एम का मान तीन के जी है, ए बराबर दो सेंटीमीटर जिसको हमने मीटर में चेंज कर लिया, एक मीटर में होते हैं सौ सेंटीमीटर, उसी प्रकार से एक सेंटीमीटर बराबर दस की पावर माइनस दो मीटर हो जाएंगे, ठीक है ना भाई। एक मीटर में होते हैं दस की पावर दो सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर में हो जाएंगे दस की पावर माइनस दो मीटर, ठीक है। अब दोलन आवृत्ति कितनी होती है बच्चों, ये होती है one equal one upon two pi root K upon M होती है। के का मान बारह सौ, एम का तीन है, इसको सोल्व किया तीन पॉइंट एक आठ चार कंपन प्रति सेकंड आ गए। ओके, त्वरण की बात करते हैं, अधिकतम त्वरण आता है ओमेगा स्क्वायर ए, और ओमेगा की जगह हमने मान रख दिया के बटा एम इंटू ए का आयाम है बारह सौ, एम तीन और ये जीरो पॉइंट जीरो दो, तीनों मान आपको सवाल में दिए हुए हैं। सेल कर दिया, आठ मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर आ गया। ओके, अधिकतम चाल, चाल के देखते हैं, सोल्व करते हैं, वी बराबर ए और ये ओमेगा का मान, भाई ए ओमेगा निकाला था ना आपने अधिकतम विस्थापन वेग त्वरण में, तो ए का मान ये आ गया, ओमेगा का मान हमें सवाल में दिया हुआ के बटा एम का, के का बारह सौ है और एम का तीन है, इसको सोल्व कर दिया तो ये आ गया जीरो पॉइंट चार मीटर प्रति सेकेंड। ओके, तो ये सवाल हो गया आपका, बिल्कुल आसान सा सवाल था। और एक और सवाल हम सोल्व करते हैं, एग्जाम्पल है किताब का चौदह पॉइंट छः, कमानी स्थिरांक के की दो सर्वसम कमानियों, आप देखिए किस प्रकार जुड़ी हुई है, सैंती के एम सैंती किसी गुट के तरह इस आधारों से चित्र में दर्शाए अनुसार जुड़ी हुई है, और साथ में ये दर्शाइए कि जब गुटके को अपनी साम्य अवस्था की स्थिति से किसी और विस्थापित किया जाता है तो यह सरल आवर्त गति को व्यक्त करता है। दोलन का आवर्तकाल ज्ञात कीजिए। चलो देखते हैं बच्चों, दोनों स्प्रिंगों का बल नियतांक तो क्या होगा, समान होगा, दोनों एक दूसरे को समान बल से खींचेंगी। तो ये हम पढ़ते हैं एफ समानुपाती माइनस एक्स, ए बराबर माइनस के एक्स, यहाँ बल नियतांक से इसका बन जाता है सूत्र। अब इसका हो गया माइनस के एक्स और इसका भी हो गया माइनस के एक्स, तो ये आ गया माइनस टू के एक्स हो गया। जैसे कि आपको पता है बच्चों कि नॉर्मल में क्या आता है, एफ बराबर माइनस के एक्स आता है, लेकिन यहाँ देखिए आप इस के की जगह क्या आ रहा है, टू के आ रहा है, तो हम इसको के डैश मान लेंगे, ठीक है, क्या मान लेंगे, के डैश बराबर टू के। बस ये इस सवाल की जो आंसर वो इसी में छुपी हुई है। फिर देखो बच्चों ये आ गया एम ए। अब एम ए, एम ए तो हमें पता है अक्ष का अवकलन करेंगे D X upon D T क्या आएगा, वेग आएगा। वेग का अवकलन करेंगे तो बच्चों क्या आएगा, त्वरण आएगा। तो इसका मतलब अक्ष का कितनी बार अवकलन किया जाए कि त्वरण आ जाए, तो आप कहेंगे दो बार, कि अक्ष का एक बार तो यहाँ हो गया और एक बार वेग के रूप में हुआ। तो इसका मतलब इसको हम लिख सकते हैं D square x upon D T square बराबर ए, ठीक है। तो ए बराबर होता है एम ए, और ये भी क्या है, ए बराबर है, ए बराबर एफ हो गया ना, तो ए बराबर एम ए, तो ए की जगह त्वरण की हमने कर दिया D square x upon D T square बराबर माइनस टू के एक्स। चलो आगे बढ़ते हैं। तो प्रभावी बल नियतांक के डी एस बराबर टू के, जो मैंने आपको बताया था कि सारा सवाल इसी में टिका हुआ है, और आवृत्ति जो होती है इसमें दोलन काल निकालते हैं, आवर्तकाल का मान टी बराबर two pi root M upon K dash, तो के डैश में क्या आ जाएगा यहाँ पर टू के आ जाएगा, और ये इसका आंसर है। ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में जो सरल आवर्त गति है उसके वेग, विस्थापन और त्वरण के मान ज्ञात किए हैं, और अगले वीडियो में हम ज्ञात करेंगे कि सरल आवर्त गति में ऊर्जा का मान कितना होता है। तो बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।